इस आश्रीड है वेल्कम आप टो इस पिरेंट अ लाइबरेटी एंफिर मिशन सायंस सभी विध्धर्थियों का स्वागत है जो भी लाइबरेरी साइंस से भी लाइब्रेटी से लाय से एमलाय से कर रहे हैं कर चुके यहां आप मेंसे कही सारे सस्टोडेंट एंड जो लाइक कर लें वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दें ताकि उन तक भी लेक्षर का जो नोटिफिकेशन है वो पहुंच सके तो आज का जो लेक्चर है इसमें हम कवर करने वाले है यह फॉर्म निकला हुआ है इंडियन इंस्ट्रिट्यूट आफ मैनेजमेंट कोजी कोड से तो रिक्रूट्मेंट फॉर लाइबरेरी अटेंडिन्स कम स्टॉक असिस्टेंट एन लाइबरेरी एन इंफरमेशन एस्सूसीएट अन कॉंट्रेक्शल बेसेस तो कॉंट्रेक्शल बेस पे फॉर्म निकला हुआ है तो पहला पोजिशन है पर दो साल के experience मांगा गया है और जो age limit है वो 32 year होना चाहिए consolidated monthly remutation की बात करें तो 15300 रुपे हाँ पर मन्त आपको मिलेगा basic skill यहाँ पर मांगा गया है जो कि basic computer का knowledge होना चाहिए आपके पास reading, writing and speaking in English and Hindi in added advantage मिलेगा जिनके पास मतलब यह सारी चीज़े skill है उनको job involved segregation and selling of English and Hindi books and other reading material तो यहाँ पर जो भी आपका job जो रहेगा कि मतलब जो हमारे जो document है उनको segregate करना अलग-अलग करना shelf पर लगाना चीज़ों को हिंदी और English की book के material को मतलब एक तरह से shelfing करना है और फिर जो भी और other जो को लोग देंगे वो अलग रहेगा फिर यहाँ पर job profile आप इसको पढ़ लें क्योंकि बहुत सारी चीज़े इसमें लिखी है और आप इसको pause करके पढ़ सकते हैं और फिर second वाले पर चलते हैं अच्छा date of time of interview जो है वो भी आपर भी दो साल का experience माया गया है experience और उसके बाद skill require में working knowledge and working knowledge and hand-worn experience of koha d space is essential यह मतलब होना ही चाहिए आपको koha का d space की knowledge होनी चाहिए fair understanding and knowledge of copyright and intellectual property right and practice तो इसके भी आपके पास knowledge होना चाहिए उसके अलाओ यहाँ पर job profile यहाँ पर है आप इसको भी बढ़ सकते हैं age limit यहाँ पर है देखे 28 साल और 20,000 पर मन्त यहाँ पर मिलेगा आपको qualification and experience की बात करें तो full time master of library information sign that is mlis अगर आपने regular basis पे का रखा है तो इसके लिए eligible है किसी भी institute या organization से पर आपके जो marks होना चाहिए 55% से ज़ादा होना चाहिए in addition the candidate should have good English communication, profency in MS office, internet and good understanding and knowledge of business management electronic database तो आपके पास MS office का अच्छा खासा knowledge होना चाहिए English का communication आपके अच्छी होनी चाहिए और आपको business management electronic database में आपको knowledge होना चाहिए तो यह पुरा था अब general instruction में बात करें तो यह कब तक आप इसके लिए apply कर सकते हैं यह online application form है जिसका link हम वीडियो को discussion box में डाल देंगे और यह 14 11 2020 मतलब 14 तारिक तक इस महीने के आप apply कर सकते हैं अभी पास अभी वी आपके पास 6-7 दिन है और यहां पर देखते हैं candidates are requested to upload their photograph certificates and signature as per the format describe an online portal तो आपका जो photograph certificates है और signature हो मतलब जिस जिस भी मतलब performa में वो लोग बोले हैं कि format में भेजने के लिए उसी format में आपको भेजना है तो यह पूरा detail था आई होप आपको सारी information जो दिये हैं वो समझ में आ गया होगा तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स वीडियो में किसे अलग टॉपिक के साथ तब तक के लिए धन्यवाद झालब के लाद